Students, welcome back to my YouTube channel S V study classes nine three five पर। आज हम लोग कक्षा 10 सामाजिक विज्ञान का जो आपकी बुक है उसमें नागरिक शास्त्र का जो पोर्शन है उसका चैप्टर नंबर 7 देखेंगे इस वीडियो में। उसका चैप्टर नंबर 7 का नाम है लोकतंत्र के परिणाम। लोकतंत्र के परिणाम जो एक चैप्टर है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है। इस पर लगभग 2 चैप्टर हैं और दोनों चैप्टर आते हैं। एक लेख लोकतंत्र के परिणाम होता है चैप्टर है और दूसरा है लोकतंत्र की चुनौतियाँ। ये दोनों चैप्टर बोर्ड एग्जाम में इससे क्वेश्चन अच्छे से आते हैं और आपको 100% क्वेश्चन फंसेंगे इस क्वेश्चन इन दोनों चैप्टरों से बोर्ड में। तो इस वीडियो में हम लोकतंत्र के परिणाम के बारे में सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों का डिस्कस करेंगे और सभी महत्वपूर्ण आने वाले प्रश्न जो हैं वो इस वीडियो में हैं हम डिस्कस करेंगे और नेक्स्ट वीडियो में हम लोकतंत्र की चुनौतियों के बारे में देखेंगे और उसमें भी सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। तो आप लोग वीडियो को बिना स्किप किए हुए देखिएगा और आपके सब समझ में आ जाएगा। अगर आप लोग भी कक्षा 10 बोर्ड एग्जाम देने वाले हैं, बोर्ड एग्जाम देने वाले हैं कक्षा 10 का सोशल साइंस का, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो वीडियो को पूरा देखिएगा और अगर आप लोग चैनल पर नए आए हों तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आगे आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। हम class 10th और ट्वेल्थ के most important question chapter wise और बुक वाइज बनाते वीडियो रहते हैं, इसीलिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए और बोर्ड की तैयारी आप अच्छे से करते रहिए। आइए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट क्या है? ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इस वीडियो में जो भी क्वेश्चन है वो सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। देखिए क्वेश्चन फर्स्ट क्या है, लोकतांत्रिक व्यवस्था आधारित होती है। लोकतांत्रिक जो व्यवस्था होती है वो किस पर आधारित होती है या कैसे आधारित होती है? देखिए राजनीतिक समानता पर आधारित होती है या राजनीतिक विषमता पर आधारित होती है या फिर न्यायपूर्ण विवरण पर आधारित होती है या उपयुक्त जो इसमें सभी दिए हैं, चार का तीन कथन दिए हैं, इन सभी पे आधारित होती है। देखिए जो लोकतंत्र की व्यवस्था किस पे आधारित होती है? जो लोकतंत्र की व्यवस्था वो होती है राजनीतिक समानता पर आधारित होती है। किस पे बच्चों? राजनीतिक समानता पर आधारित होती है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 2 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 क्या है? वर्तमान में विश्व में निम्नलिखित में से किस प्रकार की सरकारों की संख्या अधिक है? देखिए क्वेश्चन कहता है कि वर्तमान में प्रेजेंट टाइम में निम्नलिखित ये जो दी गई है निम्नलिखित में से किस प्रकार की सरकारों की संख्या अधिक है? किस प्रकार की संख्या जो सरकारों की संख्या है वो अधिक है? राजतंत्रात्मक सरकार, लोकतंत्रात्मक सरकार, तानाशाही सरकार, सीमित राजतंत्रात्मक सरकार। किस सरकार की जो संख्या है वो सबसे अधिक है? देखिए राजतंत्र उसमें राज चलेगा, राजा का राज चलेगा, तानाशाही उसमें तानाशाही चलेगी, सीमित लोकतंत्र राजतंत्र, राजतंत्र सीमित होगा तो वो भी नहीं सही है। तो सबसे अच्छा होता है लोकतंत्रात्मक सरकार। कौन सी? लोकतंत्रात्मक जो सरकार है वो सबसे अधिक सरकार संख्या की जो हर देश में लगभग लोकतंत्रात्मक सरकार चलती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तीन है, क्या है? निम्नलिखित में से किस देश को छोड़कर, किस देश को हम छोड़ दें? देखिए ये जो देश दिए इनमें से किस देश को हम छोड़ दें, छोड़कर हर जगह तानाशाही पर लोकतंत्र को प्राथमिकता दी गई, तानाशाही पर लोकतंत्र को प्राथमिकता दी गई है। ये जो देश दिए हैं भारत, श्रीलंका, पाकिस्तान और नेपाल, इसमें से हम किस देश को छोड़ दें जिसमें तानाशाही पर लोकतंत्र को प्राथमिकता दी गई है? देखिए वो अगर देखा जाए लोकतंत्र में तानाशाही पर लोकतंत्र को प्राथमिकता दी जाती है तो वो दी गई थी किसमें? पाकिस्तान में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चार है। क्वेश्चन नंबर चार है, लोकतांत्रिक सरकार में नहीं होता है, यानी कि जो लोकतंत्रात्मक सरकार होती है उसमें क्या नहीं होता है। देखिए लोकतंत्रिक सरकार सरकार जो होती है उसमें पारदर्शिता नहीं होती है, नियमित और निष्पक्ष चुनाव, कानून निर्णय पर खुली चर्चा या त्वरित निर्णय, क्या नहीं होता है। देखिए पारदर्शिता ये भी होती है, अच्छा नियम होता है, नियमित और निष्पक्ष चुनाव भी होते हैं, ये भी सही है। तो त्वरित निर्णय, क्या आपने देखा है कि जो लोकतंत्र सरकार है वो क्या तुरंत निर्णय लेती है? नहीं लेती है। तो कानून का निर्णय खुली चर्चा, देखिए आप कोर्ट में जाइएगा, आपको सबके सामने आपका जो निर्णय सुनाया जाएगा वो सबके सामने सुनाता है जज। तो इसमें क्या होता है, त्वरित निर्णय नहीं लिया जाता, तुरंत निर्णय नहीं लिया जाता है, इसमें कुछ समय बाद निर्णय लिया जाता है, दोनों पक्षों की दलील सुनी जाती है, उसके बाद में निर्णय लिया जाता है। ठीक है, तो आइए क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ चलते हैं। देखिए स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर फाइव है, उस प्रक्रिया को क्या कहते हैं जिसमें लोकतंत्र के निर्णय कायदे कानून के अनुसार लिए जाते हैं। उस प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं जिसमें लोकतंत्र के जो निर्णय लिए जाते हैं वो कायदे कानून के अनुसार लिए जाते हैं। पारदर्शी प्रक्रिया, तानाशाही प्रक्रिया, अपारदर्शी प्रक्रिया या मनमानी प्रक्रिया। ऐसी कौन सी प्रक्रिया है जिसमें निर्णय जो लिए जाते हैं कायदे कानून के अनुसार लिए जाते हैं, वो प्रक्रिया कौन सी है? तो वो होती है पारदर्शी प्रक्रिया। तानाशाही में नहीं लिए जाएंगे, अपारदर्शी में नहीं लिए जाएंगे, मनमानी आप मनमानी नहीं कर सकते हैं लोकतंत्र के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर छः, वैध शासन व्यवस्था के मामले में बीच में गैप है, शासन व्यवस्था निश्चित रूप से अन्य शासनों से बेहतर है। तानाशाही, तानाशाही सरकार अन्य शासनों से बेहतर है नहीं है, भ्रष्टाचारी ये भी नहीं हो सकता है, लोकतंत्रात्मक ये सभी, देखिए ये तो दो है नहीं और भ्रष्टाचार भी है नहीं, तो ये वाला भी, ये सभी वाला भी गलत है। तो बचा कौन सा? तीसरा, लोकतंत्रात्मक सरकार या लोकतांत्रिक सरकार या लोकतांत्रिक। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सात क्या है, हम लोकतंत्र की अवधारणाओं को उस समय दोष देने लगते हैं जब हम उसे मानते हैं। देखिए हम लोकतंत्र की जो अवधारणाएं हैं उनको किस समय दोष देने लगते हैं? देखिए हम उस समय दोष देने लगते हैं जब हम मानते हैं शासन का एक स्वरूप है, हर मर्ज की दवा है, जनता का शासन है, इनमें से कोई नहीं है। देखिए हम किस समय लोकतंत्र को अवधारणा को दोष देने लगते हैं, जब हम समझते हैं कि लोकतंत्र ही हर मर्ज की दवा है, तब हम इसको दोष देने लगते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आठ देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आठ जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और क्वेश्चन ए जो है ये आपसे चार मार्क्स या छः मार्क्स में पूछा जाएगा, ठीक है। और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इस चैप्टर में जो भी क्वेश्चन है वो लोकतंत्र पर ही आधारित है, क्योंकि ये लोकतंत्र पर ही पूरा चैप्टर है। और नेक्स्ट चैप्टर नंबर जो आठ है वो भी लोकतंत्र पर ही आधारित है, उसमें भी लोकतंत्र संबंधी ही प्रश्न होंगे। तो आप इन दोनों वीडियो को अच्छे से देखिए और तैयार कीजिएगा। देखिए लोकतंत्र का क्या अर्थ है, लोकतंत्र जो हम बात करते हैं, बार बार क्वेश्चन में बात हुई है विकल्पी क्वेश्चन में कि लोकतंत्र ये है वो है, तो लोकतंत्र का अर्थ क्या है, इसकी चार प्रमुख विशेषताएं बताइए। लोकतंत्र का अर्थ बताइए क्या है और इसकी जो चार प्रमुख विशेषताएं हैं उनका भी वर्णन कीजिए। या आपको इसी क्वेश्चन को अन्य तरीके से भी पूछ सकता है। एक अच्छे लोकतंत्र की परिभाषा दीजिए, लोकतंत्र की क्या अर्थ है, या आप लोकतंत्र के अच्छे लोकतंत्र की परिभाषा दीजिए और इसकी प्रमुख विशेषताएं बताइए। देखिए हम इसका आंसर लिखेंगे किसके, देखिए एक आपने अब्राहम लिंकन का नाम तो सुना होगा, तो हम लिखते हैं अब्राहम लिंकन के अनुसार आप ब्लैक पेन से हेडिंग डाल देंगे, ठीक है। हम आपको बता देते हैं, आ, हमने जो रेड पेन का यूज किया, आप बोर्ड परीक्षा के अंदर रेड पेन का यूज नहीं करेंगे, आप सिर्फ ब्लैक एंड ब्लू का पेन का यूज करेंगे, सिर्फ दो पेनों का, क्योंकि जो रेड पेन होता है वो अलाउ नहीं होता है बोर्ड परीक्षा के अंदर, ठीक है। हम देखते हैं क्या लिखते हैं, लोकतंत्र का क्या अर्थ है या लोकतंत्र की परिभाषा अच्छे किसके, अब्राहम लिंकन के अनुसार। देखिए एक थिंकर्स, यानी कि आप कह सकते हैं एक थिंकर्स हैं, अब्राहम लिंकन के अनुसार देखते हैं। अब्राहम लिंकन के अनुसार कामा इन्वर्टेड कामा शुरू, लोकतंत्र जनता का, जनता के लिए तथा जनता द्वारा शासन है। लोकतंत्र जनता का, लोकतंत्र जो है वो जनता का, जनता के लिए, जनता का जनता के लिए और जनता द्वारा शासन है। लोकतंत्र जो है जनता का ही है और जनता के लिए ही जनता के द्वारा शासन है। लोकतंत्र की चार प्रमुख विशेषताएं जो हैं वो नीचे दी गई हैं, जो निम्नलिखित हैं। देखिए जो चार विशेषताएं क्या हैं, लोकतंत्र नागरिकों के अधिकारों तथा स्वतंत्रताओं को बनाए रखता है और उसको उचित सम्मान भी प्रदान करता है। देखिए लोकतंत्र के अंदर आपको क्या होता है, लोकतंत्र नहीं होता तो आप, आपके समान अधिकार, आपको स्वतंत्रता नहीं होती, तानाशाही राज चलता और तानाशाही चलती। देखिए लोकतंत्र के अंदर नागरिकों को अधिकारों तथा स्वतंत्रताओं का बनाए रखने का अधिकार है। आप अगर अपनी स्वतंत्रता बनाए रखते हैं तो अब वो लोकतंत्र का नियम है। अगर आपको खुली अधिकारी है, खुली छूट है तो वो लोकतंत्र है तथा उसको उचित सम्मान भी प्रदान करता है। आपको जो सम्मान मिलता है वो भी एक लोकतंत्र की ही देन है। नंबर दो में लिखेंगे, एक प्रमुख विशेषता ये भी है, लोकतंत्र सहमति का शासन है। लोकतंत्र ऐसा नहीं एक लोगों का शासन, सहमति का शासन है, सभी का शासन है। लोकतंत्र में जनता का अनुभव कर सकती है, लोकतंत्र में होती है, लोकतंत्र में जनता यह अनुभव कर सकती है। क्या अनुभव कर सकती है? लोकतंत्र में जनता यह अनुभव कर सकती है कि वह स्वयं अपने देखिए, लोकतंत्र में जनता यह अनुभव कर सकती है कि वह स्वयं अपने, आगे का देखते हैं क्या अनुभव कर सकती है। लोकतंत्र में जनता यह अनुभव कर सकती है कि स्वयं अपने ऊपर शासन कर रही है। देखिए, लोकतंत्र में क्या होता है, यह एक ही विशेषता लोकतंत्र की कि लोकतंत्र में जनता यह अनुभव कर सकती है कि वह अपने ऊपर ही शासन कर रही है। अतः लोकतंत्र में नागरिक सरकार के साथ पूर्ण सहयोग करते हैं। लोकतंत्र में जो नागरिक होते हैं वो सरकार के साथ पूर्ण सहयोग करते हैं। लोकतंत्र के अंदर जो आप हम लोग नागरिक हैं, देश के नागरिक हैं, वो लोकतंत्र के नागरिक जो होते हैं वो सरकार के साथ पूर्ण सहयोग करते हैं। देखिए नंबर तीन में इसकी जो प्रमुख विशेषता है वो भी देख लेते हैं। लोकतंत्र में कानून जन इच्छाओं तथा आकांक्षाओं की प्ररूप प्रतिरूप ले होते हैं। कानून जनता की इच्छाओं के अनुरूप बनाए जाते हैं। देखिए, लोकतंत्र में कानून जो बनाए जाते हैं, कानून जन इच्छाओं तथा आकांक्षाओं के प्रतिरूप होते हैं। किसके बच्चों? जन इच्छाओं या आकांक्षाओं के प्रतिरूप होते हैं, ठीक है। और जो कानून बनाए जाते हैं वो जनता की इच्छाओं के अनुरूप बनाए जाते हैं, उनके अनुसार बनाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इसका जो चार देख लेते हैं, चार था पॉइंट क्या है, चार प्रमुख विशेषताओं का हमको वर्णन करना था। तो चौथी विशेषता क्या है, लोकतंत्र नैतिकता का आदर्श पर बल देती है। देखिए, लोकतंत्र क्या होता है, नैतिकता तथा आदर्श पर बल देती है। लोकतंत्र जो है नैतिकता तथा आदर्श पर बल देता है, ये आप ध्यान रखेंगे। आपसे विकल्प में भी पूछ सकता है कि लोकतंत्र किस पे बल देता है, नैतिकता या तथा आदर्श दोनों पर बल देता है। तथा अतः लोकतांत्रिक सरकार व्यवस्था, लोकतांत्रिक जो शासन व्यवस्था होती है, समस्याओं का समाधान शांतिपूर्ण तरीके से करती है। जो लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था जो होती है वो आपकी जो समस्या का समाधान वो करेगी, वो संपूर्ण तरीके से और शांतिपूर्वक तरीके से करती है। लोकतंत्र विश्व शांति, मानवताओं तथा प्रेम के मार्ग को प्रशस्त करता है। देखिए, लोकतंत्र क्या होता है, जो विश्व शांति और मानवता के प्रेम मार्ग को प्रशस्त प्रशस्त करता है। और ये था फुल डिस्क्रिप्शन वीडियो इस चैप्टर का। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें अगर चैनल पर नए आए हो तो। और हम मिलेंगे एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। आप अपने बोर्ड की तैयारी अच्छे से करते रहिए। जय हिंद, जय भारत।